नमस्कार मित्रों, सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे यूपी सेट 2021 की जो परीक्षा तिथि थी वो घोषित कर दी गई है। यानी आप समझ सकते हैं जैसे इसमें बीटेक लेटरल एंट्री होती है, बी फार्मा होती है, बी फार्मा की लेटरल एंट्री होती है, इस तरीके के बहुत सारे एग्जाम्स कंडक्ट होते हैं जो उत्तर प्रदेश में होते हैं। उनके लिए जैसे आप मान सकते हैं यूपी बी फार्मा परीक्षा 2021 की भी तिथि साथ में घोषित हो गई है। तो आइए चलते हैं, इसकी नोटिफिकेशन देखते हैं और एनटीए की वेबसाइट पर चल के इसका जो है नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके उसे देखते हैं। देखिए ये हम आ गए हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर, इस पर आप देख सकते हैं ये पूरी की पूरी यहाँ Uttar Pradesh combined entrance test 2021। आप नीचे की तरफ जो स्क्रॉल करेंगे इसमें तो आप पाएंगे यहाँ पर सबसे नीचे की तरफ जो सुधार जो है खिड़की की शुरुआत थी उसके नीचे नया नोटिफिकेशन आज अपडेट हो गया है आज 12 तारीख को। तो ये देखिए ये यहाँ पर अपडेट हुआ है, इसे आप डाउनलोड करेंगे तो इसी में पूरा का पूरा जो है इंस्ट्रक्शंस और पूरी हर एक चीज़ डिटेल आपको प्रोवाइड कराई गई है। आप यहाँ डायरेक्टली सारी चीज़ों को एक एक करके यहाँ पर समझ सकते हैं कि कब किस परीक्षा की तिथि है। देखिए यहाँ पर जो है पब्लिक नोटिस 11 तारीख की है और यहाँ conduct the Uttar Pradesh common entrance test UP CET 2021 और ये 5 सितंबर से 6 सितंबर के मध्य ये परीक्षा आयोजित की जाएगी। आप सभी लोग देख सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ देखिए ये इतने एग्ज़ाम जो आपके सामने हैं एमबीए तक, ये दो दो घंटे के 12 से 2 बजे तक ये 6 तारीख को कंडक्ट कराए जाएंगे। इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे कि फर्स्ट ईयर ऑफ बीटेक और बीटेक एजी 6 तारीख को 3 घंटे का ही, फर्स्ट ईयर ऑफ बीबीए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। सेकंड ईयर यानी लेटरल एंट्री जो होती हैं, डिप्लोमा एंट्रीज जो होंगी बीटेक में या बी फार्मा लेटरल एंट्री, वो सारी 6 तारीख को आपको होंगी, यहाँ पर होंगी। एमबीए जो मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन वो 5 तारीख को आप यहाँ पर देख सकते हैं। बी फार्मा का जो आप सभी लोगों ने फॉर्म भरा होगा यहाँ पर, तो ये जो परीक्षा होगी वो 6 तारीख को 4 बजे से 7 बजे तक होगी। इसी तरीके से एमएससी मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इन सभी की जो परीक्षाएं हैं वो 5 तारीख को कंडक्ट कराई जाएंगी। तो आप सभी लोगों ने देख लिया, एडमिट कार्ड आपको जल्द ही मिल जाएंगे। Admit card will be hosted on, आपको इसी पे एक ड्यू कोर्सेज के रूप में मिल जाएगा। तो वो जैसे ही अपडेट होगा एडमिट कार्ड हम आपको बताएंगे और आप आसानी से उसे डाउनलोड कर पाएंगे। फिलहाल एग्ज़ाम की डेट डिक्लेयर हो गई है, आपको सूचना भी अब मेरे वीडियो के माध्यम से मिल गई होगी। आप वेबसाइट पर भी जाके इसे चेक कर सकते हैं और अगर डायरेक्टली लिंक के माध्यम से डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा और आप आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।